नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आसा करती हूं आप सब अच्छे होंगे अभी सुबह टेरिस पे आने के बाद देखा तो यह मैक्सिकन पिटूनिया अपनी फुल ब्लूमिंग पे है और देखिए कितना सुंदर खुबसूरत फूल निकले हुए हैं क्योंकि साम को आने से तो यह बिल्कुल मुर्जा जाते हैं और नहीं मिलते हैं हमें वीडियो में और अक्सर आपने देखा होगा कि मैंने जो भी वीडियो डाले हैं मैक्सिकन पिटूनिया के तो उनमें से फूल नहीं है लेकिन जब साम को आती हूं तो यह मुर्जा चुके होते हैं अभी मैं बहुत सुन्दर दोस्तों ये कटिंग से लगता है और आप इसे पर्चेस भी कर सकते हैं बहुत कम केर में चलने वाला है ये पोधा और भर-भर के फूल देने वाला पोधा है कई प्रकार के रंगों वाला पोधा हमारे पास तो ये परपल कलर का है और एक और है ये देखिए पिंक कलर का ये भी बहुत खुबसूरत लगता है ये आपको 30 रुपए से 40 रुपए तक का आपको नर्सरी में मिल जाएगा तो दोस्तों अगर आप रोड साइट से खरीते हैं तो हो सकता आपको 20 रुपए में ही मिल जाए बहुत ही सुन्दर पौधा है हमारे गार्डन का आप देख सकते हैं भर-बर के फूल आ रहे हैं तो दोस्तों भर-बर के फूल गुच्छों में फूल तो क्यों नहीं हम लगाए ये पौधा खास तोर जह हमारे जो विंटर्ड्स हैं उन्हें जरूर लगाना चाहिए और मैं बार-बार यही कहती प्लांट है उसे हमारे विंटर्स को लगाना चाहिए इसके हम दो फौधने पर-चिस करके लाए थे एक यह रहा और यह कि यह इधर देखिए दोस्तों इसकी खोड़ा पत्तियों में फरक हैं इसकी पत्तियां दूसरी तरह की है लेकिन यह है मैक्शिकन पिटूनिया फूलों का साइज एक जैसा है जैसे इसका है इसी तरह से यह देख सकते हैं बहुत प्यारे-प्यारे कलर है सेडेड है देखिए इसके अंदर डार कलर इसमें भ गार्डन में आड़ करें इतनी सी कटिंग आप बोटल में किसी चीज में लगाते हैं यह देखिए तो यह अच्छा सरवाइब करता है और यह आपके गार्डन में ग्रीनिरी तो देता ही है बलकि फोल भी गुच्छों में देता है भर भर के देता है आप जब कभी सुबह आती हूं और अपने दोस्तों तक पहुचाती हूं तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा बताईएगा जरूर और पौधों से या फूलों से रिलेटेट कोई जानकारी लेनी हो तो आप हमें कमेंट करके जरूर बता सकते हैं ओके बाइबाए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक को सबसे पहले मिले